हरे कृष्णा साथियों, आप सभी का एक बारी फिर स्वागत है gurukulofsciences में। मैं दिनेश शर्मा और आज देखें हम लोग एकत्रित हुए हैं नो मर्सी डे 30 के जो सवाल हैं उनके जवाबों को ढूँढने के लिए। तो डे 30 का यदि मैं टॉपिक की बात करूँ तो टॉपिक आपका रहने वाला है स्टैटिक्स। स्टैटिक्स में भी इक्विलिब्रम। अब आपने देखा होगा जब से हमारा अब एल्जेब्रा ख़त्म हुआ है, लीनियर एल्जेब्रा, तब से अभी अपना जो है वो इक्विलिब्रम ही चल रहा है और उम्मीद है कि दो या तीन दिन अभी और इक्विलिब्रम चलेगा, दो में शायद से हो जाएगा ये कंप्लीट। क्वेश्चन जो हैं वो चार हैं और डिफ़िकल्टी लेवल की यदि हम बात करें तो ठीक-ठीक है डिफ़िकल्टी लेवल, ज़्यादा टफर साइड पे भी क्वेश्चंस नहीं है और ज़्यादा ईजियर साइड्स पे भी क्वेश्चन नहीं है। तो मैं ये कह सकता हूँ आप लोगों से डे 30 के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके कंपलसरी पार्ट में पूछे जा सकते हैं और पूछे जा ही नहीं सकते। इवन जो क्वेश्चन नंबर 2 आप देख रहे होंगे ये लास्ट ईयर आपका यूपीएससी एग्ज़ाम में पूछा भी गया है, तो आप पेपर देखेंगे तो समझ जाएँगे। तो क्या कहते हैं फिर प्रभु जी, स्टार्ट करें? चलिए आइए, पहला सवाल पढ़िए। कहता है a uniform beam rest with its ends on two smooth inclined plane which makes angle of 30 and 60 with the horizontal respectively. तो अपने पास दो इंक्लाइन प्लेन है, एक का 30 एंगल है, एक का 60 है। ये जो इंक्लाइन प्लेन है अगर आप देखेंगे तो डे 29 के जो क्वेश्चंस हैं उसमें हमने सेम फंडा किया था। एक तरफ आपका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 30 है, एक तरफ आपका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन 60 है। So this angle is given as 30 और ये थोड़ा सा स्टीपर है तो 60। आगे क्या कहा गया, a weight equal to twice that of the beam can slide along its length. Find the position of the sliding weight when the beam rest in a horizontal position. गौर करने वाली बात है कि हमारी जो बीम है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में रेस्ट करती है। तो beam is something like this, let's say ये ए ये बी। अब आपने क्या कहा कि बीम के ऊपर आप ना बीम से डबल वेट जो है वो स्लाइड कर सकते हैं और आपको ये बताना है इक्विलिब्रियम में उस डबल वेट की पोजीशन क्या ही होगी। तो अच्छा, पहले देखो यहाँ पर रिएक्शंस लग रहे होंगे, ये लेट से आर और ये लेट से आपका एस, इसमें कोई डाउट है क्या? नहीं ना। अब ऐसा मान ले, देखो बीम का जो मिड पॉइंट है लेट से जी, वो यहाँ कहीं है, तो नीचे आ रहा होगा आपका डब्ल्यू। एक हमने टू डब्ल्यू यहाँ पर रखा, इधर ही क्यों रखा तो अभी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगा कि जी के उस तरफ क्यों नहीं रख पा रहे हैं हम लोग या क्यों नहीं रख सकते। इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो थ्री डब्ल्यू होगा और वो थ्री डब्ल्यू कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिलेगा। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, आप लोगों ने जब टेक्स्ट सॉल्यूशन देखा होगा तो वैसे तो आप समझ ही गए होंगे, बट स्टिल, अ, थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कशन की हमें ज़रूरत है। सबसे पहले हमने बीम जो है उसका वेट डब्ल्यू एज्यूम किया। क्वेश्चन कह रहा है उसका डबल वेट आप स्लाइड कर सकते हैं। आप देखें प्रभु जी, अगर मैं टू डब्ल्यू मान लीजिए जी के राइट साइड में कंसीडर करता तो इनका जो रिजल्टेंट है वो यहाँ आता, कहीं बीच में ही तो आता ना भैया। और आप देखें जब इन दोनों का रिजल्टेंट ले ही लिया तो सिस्टम में हुए कितने टोटल तीन फोर्स। तीन कैसे, एक एस, एक आर, एक इनका रिजल्टेंट। फिर याद करो पॉइंट क्या कहता है कि यदि आपके पास केवल ही तीन फोर्स हैं तो या तो उनका जो लाइन ऑफ एक्शन है वो पैरेलल होना चाहिए या उनका लाइन ऑफ एक्शन एक पॉइंट पर मिलना चाहिए, राइट। तो अगर प्रभु जी आप टू डब्ल्यू इस तरफ ले लेंगे तो फिर देखें कैसे जाएगा मामला। वेट तो भैया वर्टिकल होता है, समझ ही रहे ना आप, ऐसे तो नहीं पास करा देंगे एंगल पे तो फिर तो पाप लगेगा। क्यों, वेट सीधा आता है वर्टिकली डाउनवर्ड। तो इस चक्कर में जब डब्ल्यू बीच में है तो फिर पी आपका डब्ल्यू से लेफ्ट साइड में ही होना पड़ेगा, या तो आप ये इंटरसेक्शन फिर उधर को दिखाओ तो वो ठीक है, फिर कोई दिक्कत नहीं है। अब इंटरसेक्शन थोड़ा सा इस तरफ है तो फिर ऐसा सिचुएशन बनेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आप समझ पा रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। हमें बेसिकली इस एपी की पोजीशन बतानी है, सवाल ऐसा कह दे रहा है। आप देखें प्रभु जी, लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था ये कि ये थर्टी है तो ये एंगल कितना आता है थर्टी, और ये सिक्सटी है तो ये भी कितना आता है सिक्सटी। अच्छा, जो मेरा ये बीम है ए बी, इसका लेंथ कुछ अज्यूम कर ले, लेट से टू ए, क्वेश्चन में तो नहीं given. So let length of beam, length of beam A B is equals to two A. आप देखें प्रभु जी, पहले ये triangle A O D, basically हमें ए पी की पोजीशन निकालनी है। यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट क्या यूज़ करेंगे, देखो कॉन्सेप्ट हम यूज़ करेंगे कि जो मोमेंट ऑफ फोर्स ए के अबाउट डब्ल्यू, टू डब्ल्यू और डब्ल्यू का बनेगा, वही ए के about moment of force three W का बनेगा। प्रॉपर्टी है अपने पास, ए के अबाउट जितना moment of force three W का आएगा उतना ही मोमेंट ऑफ फोर्स ए के अबाउट टू डब्ल्यू और डब्ल्यू का, अ, मिला कर आएगा। ऐसा तो पॉइंट है ही, तो वहाँ से अपना ए पी जो है वो निकल जाएगा आराम से।
लेंथ ऑफ बीम जो है वो टू ए है। आप ये देखें प्रभु जी, यहाँ पर कुछ कुछ डेटा है, जैसे अगर मैं बात करूँ सबसे पहले, अ, ट्रायंगल ए ओ डी में। अब इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ना कि अगर आप एग्ज़ाम में पहली बार ही देख रहे हैं और आप ये उम्मीद करते हैं कि सीधा सॉल्व हो जाएगा, तो फिर आप मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं, क्योंकि नॉर्मल वैसे नहीं है जैसे हम लोग, अ, मोमेंट लेते हैं और कार्रवाई कर देते हैं। यहाँ पर थोड़ा लेंथ वेंथ का जो है हमें खेल खेलना पड़ेगा। हमें सबसे पहले ये, अ, देखना पड़ेगा ये जो डी पॉइंट है, बेसिकली जो आपका रिजल्टेंट है, इसकी पोजीशन क्या है। भाई जी की position is half of A B, but what is the position of D, is it half और वन बाई थ्री और वन बाई फोर, राइट। तो ये हमें जो है वो देखना पड़ेगा। तो उसके लिए देखो हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रायंगल ए ओ डी लेंगे, हम लोग निकालेंगे प्रभु जी टेन थर्टी। तो टेन थर्टी कितना होगा बोलिए, A D by perpendicular by base, base is O D, O D जो है, अच्छा ए डी के बारे में अभी जानकारी नहीं है, ए जी जो है वो अपना हाफ हो जाएगा इसका, क्योंकि G is the middle point, rod का वेट वहाँ से पास कर रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ से आप ए डी देखिए कितना आएगा, that is O D, tan thirty कितना होता है प्रभु जी, one by root three, very good. फिर आप देखें triangle, uh, O D B, triangle O D B में आप टेन सिक्सटी देखें, टेन सिक्सटी कितना होगा बोलिए, ये हो जाएगा आपका डी बी बाई क्या कह रहे हैं जी, O D. So D B is O D, tan sixty is root three. अब हम लोग क्या करते हैं, रेशो निकाल लेते हैं, अ, ए इस ये निकालते हैं, देखो ratio D B by A D, तो डी बी जो है कितना चल रहा है बोलिए, root three into O D, ये कितना चल रहा है प्रभु जी, one by root three into O D. कुछ कट जा रहा है क्या? आप देखें जी, आज नहीं तो कल कटना तो है ही <laughs> तो ठीक है, अब कट जा रहा है तो ये हो जाएगा देखें आपका D B by A D is three. दोनों साइड यदि हम लोग वन ऐड कर दें तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, वन ऐड करेंगे तो एलसीएम लेंगे ना, और यहाँ हो जाएगा फोर। प्रभु जी आप ये देखें D B plus A D, A D plus D B is nothing but A B, right. तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, A B by A D is four. तो मैं इस कंक्लूजन पे पहुँच गया that A D is one by four A B. देखो यहाँ से अपने को ये मालूम चल गया कि जो ए डी है वो वन बाई फोर है किसका, ए बी का। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो डी है वो इसके भी हाफ पे है। भाई वन बाई फोर का मतलब क्या हुआ, यही तो हुआ। खैर अब हम लोग गुड टू गो हैं। देखो हम लोग क्या आ, बनाएँगे, मोमेंट ऑफ किसका, तो हम लोग लिखेंगे moment of, moment of three W about A, about A, very good. ये क्या होगा बोलो, moment of two W about A plus, plus इसलिए मतलब या तो आप रिजल्टेंट ले लीजिए, बट आप देखेंगे दोनों का डायरेक्शन सेम, मतलब सेंस सेम ही है, क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज, समझ रहे हैं ना बात को, तो ठीक है। ये हो जाएगा moment of, of W about A. ये देखें प्रभु जी कितना आएगा, ये आ जाएगा three W into A D, very good. यहाँ से कितना आएगा two W into A P, जो कि हमें चाहिए, इंटू में डब्ल्यू, मतलब प्लस में डब्ल्यू इंटू में ए जी। आप देखें जो डब्ल्यू है वो तो कट जाएगा ना, A D is one by four, A B का वैल्यू हम लोग कितना लिए थे, क्या कह रहे हैं जी, two A, very good. A P हमें नहीं मालूम, यही हम निकालना चाह रहे हैं। A G is half of A B, half of A B, क्योंकि जी जो है वो आप कहेंगे मिडल पॉइंट है किसका, बीम का, और बीम यूनिफॉर्म है तो वेट वहीं पे एक्ट करेगा आपका, राइट। अब देखें क्या क्या कट जा रहा है, ये कट जाएगा ना दो पे, ये बचेगा three by two A, very good, ये हो जाएगा टू ए पी, ये हो जाएगा ए। इस ए को इधर ले आइए ना, three by two A minus A is equals to twice of A P. ये कितना आएगा प्रभु जी, A by two is twice of A P, और I can say A P is A by four. अब इसका मतलब क्या है, देखो ए बी जो है वो टू ए था, ऊपर नीचे इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो तो टू ए बाई एट और we can say A B by eight. मतलब आपका जो ये टू डब्ल्यू वेट है ये आप कहाँ पर रखेंगे, ए बी बाई एट पे, आठवें हिस्से पे, समझ रहे हैं बात को। तो यहाँ पर रखेंगे तो आपका जो सिस्टम है वो हमें इक्विलिब्रियम में नज़र आएगा। तो क्वेश्चन थोड़ा सा ये अलग था क्योंकि यहाँ पर सारे फोर्सेस का मूवमेंट जो है वो नहीं लिया गया, यहाँ केवल इन्हीं का मूवमेंट लिया गया। और ये टू डब्ल्यू इधर क्यों लिया है ये बात क्लियर हुई कि यदि आप इसको उधर लेते तो आपको डायग्राम में क्या चेंजेस करने पड़ते, उन चेंजेस करने से इन एंगल्स पे कोई भी फ़र्क नहीं आता है। इवन आप करके भी देख लीजिएगा, अगर आपने लास्ट वाली वीडियो नहीं देखी है और आपको ये लग रहा है कि जी ये एंगल कैसे आ गए, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप, अ, डे 29 की वीडियो देखें, उसमें हम लोगों ने इन एंगल्स के बारे में विस्तार से चर्चा की हुई है। राइट, क्वेश्चन नंबर 2 पे चलें, आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 2 जो है आपका यूपीएससी में आया हुआ है, मे बी लास्ट ईयर आया था, आप देखेंगे तो आपको मिल ही जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 आसान ही है वैसे तो, मतलब आज के जो क्वेश्चन है कुछ खास इनका डिफ़िकल्टी लेवल नहीं है, ये मैंने आपको शुरू में ही बता दिया। ये क्वेश्चन यदि आपके एग्ज़ाम में बनेंगे भी तो कंपलसरी में ही बनेंगे, चॉइस में नहीं बनेंगे, मतलब 10 नंबर का ही क्वेश्चन बनेगा, 15 नंबर में इस तरह का सवाल जो है वो देखने को आमतौर पर नहीं मिलता है। देखें जी क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है two uniform rods A B B C rigidly joined at B so that the angle A B C is a right angle. ठीक है, hang freely in equilibrium from a fixed point A. The length of the rods are A and B and their weights are W and WB. Prove that if AB makes an angle theta with the vertical, then, uh, tan theta is given by some expression. दो रोड हैं A B B C, उनको ज्वाइन कर दिया है रिजिडली, एक तरीके से फ्यूज़ कर दिया है उनको आपस में, तो एक आपको राइट एंगल ए बी सी देखने को मिल रहा है। और फिर उस राइट एंगल को आपने ए से टांग दिया और कुछ कुछ डेटा हमें गिवन है। तो लेट्स से this point is A, तो ऐसा बना लेते हैं, ये बी और ये आपका सी, ये राइट एंगल है, ए से हमने इसको टांग दिया है, ठीक। और यहाँ पर लेंथ गिवन है हमें, ए बी जो है, ए बी जो है वो ए गिवन है, बी सी जो है वो बी गिवन है, ए बी का जो वेट है वो डब्ल्यू ए गिवन है, और बी का जो, अ, मतलब बी सी का जो वेट है वो डब्ल्यू बी गिवन है। और देखें प्रभु जी, जो हमें प्रूफ करना है इस, अ, क्वेश्चन में, वो करना है कि tan थीटा जो है वो है B square by A square plus में टू ए बी। बस यही एंगल हमें, अ, मतलब यही डेटा जो है वो गिवन है क्वेश्चन में, इसके अलावा डेटा और कुछ गिवन है ही नहीं। और ठीक ही है, मतलब क्वेश्चन आसान है ये भी। आप सबसे पहले ये देखें, इसका वेट होगा एक, let's say this is point G mid point, नीचे आएगा कितना डब्ल्यू ए, इसका मिड पॉइंट कहीं यहाँ मान लेते हैं, W B let से एच, ए पे रिएक्शन लगेगा तो रिएक्शन वर्टिकली ऊपर जाएगा। पूछो क्यों? देखो सिस्टम में कितने फोर्सेस, तीन फोर्स, तो या तो इनका लाइन ऑफ एक्शन पैरेलल हो या मीट करे, मीट कर नहीं सकता है तो पैरेलल वाली सिचुएशन बनी। ए के अबाउट आप मूवमेंट लेंगे तो मामला सेट हो जाएगा। डेटा ये गिवन है कि जो ए बी रॉड है ये थीटा एंगल बनाती है वर्टिकल के साथ। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन पढ़ेंगे तो इससे जस्ट पहले यही बताया है। तो देखो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग टॉर्क या मोमेंट ऑफ फोर्स लिखेंगे ए के अबाउट। तो जब ए के अबाउट लिखेंगे प्रभु जी, हमें कुछ डिस्टेंसेस चाहिएंगे, इसको एक्सटेंड कर लेते हैं ऊपर को। एक हमें डिस्टेंस चाहिएगा ये, इसको नाम देते हैं लेट से डी, ये तो जी है ही। एक हमें डिस्टेंस चाहिएगा ये वाला, इसको थोड़ा और एक्सटेंड करते हैं, हाँ तो यहाँ से बात बन जानी चाहिए। लेट से इसको नाम दे देते हैं हम लोग कितना, ई, इसको एफ, तो हमें ई एफ भी चाहिएगा। तो यहाँ पर लिखते हैं take moment of forces, moment of forces about A, क्योंकि ए पे आपने हिंज किया है मामला, अबाउट ए। तो आप देखें जी, ए के अबाउट करेंगे, एक एंटी क्लॉकवाइज घुमाना चाह रहा है तो एक क्लॉकवाइज घुमाना चाह रहा है, तो दोनों के टॉर्क आपस में इक्वल। पहला force W A, perpendicular distance is A D, very good. Second force is W B, perpendicular distance is E F. अब ये डिस्टेंसेस निकालते हैं, बस क्वेश्चन सॉल्व। आप देखें प्रभु जी, ये एंगल थीटा तो ये एंगल थीटा, तो ट्रायंगल ले लो A D G, triangle A D G. A D G में अगर मैं साइन थीटा निकालूं, ये होगा A D by A G, G is the middle point of A B, और सर ए बी कितना गिवन है ए, तो ए जी कितना हो जाएगा बोलो, ए बाई टू हो जाएगा ना। तो ए डी कितना आएगा देखो यहाँ से, A D is A by two sine theta, right. E F के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ई एफ के लिए पहले ये पूरा निकालें और उसमें से बी ई सब्ट्रैक्ट कर दें तो ई एफ मिल जाना चाहिए। तो ट्रायंगल देखें हम लोग ए बी ई, इसमें हम लोग साइन थीटा निकालते हैं तो प्रभु जी ये कितना आ जाएगा, B E by A B, so B E is A sine theta. अब हमें ई एफ चाहिए, ई एफ के लिए ये बी एफ निकालना पड़ेगा, उसके लिए ये एंगल उसका ज़रूरत लगेगा ना। आप देखें ये एंगल कितना 90, ये थीटा, ये कितना 90 माइनस थीटा हो जाएगा ना बोलो।
और ये पूरा 90, तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा। वेरी गुड। तो ट्रायंगल कंसीडर कीजिए आप, ट्रायंगल बी एच एफ, यहाँ पर हमें चाहिए बेस, तो कॉस थीटा, बेस इज ये, हाइपो इज बी एच। देखिए बी एच जो है वो आपका बी बाई टू है, क्यों? क्योंकि H is the mid point of B C. हमें लेकिन क्या चाहिए यहाँ से, ई एफ। तो ई एफ कैसे आएगा, B F minus B E. E F कैसे आएगा, B F minus, B E. ये कितना चल रहा है देखें, B by two cos theta A sine theta. अब हम लोग इसका वैल्यू ये और इसका वैल्यू कहाँ पुट कर दें, वन में। तो देखो ये कितना हो जाएगा, डब्ल्यू ए, ए डी का वैल्यू बोलिए, A by two sine theta, very good. W B इन महाराज का value B by two cos theta minus A sine theta. अच्छा कुछ कट जा रहा है क्या, तो ये हो जाएगा A square by two sine theta, ये हो जाएगा B square by two cos theta minus A B sine theta. हमें चाहिए प्रभु जी टेन थीटा, तो दोनों साइड डिवाइड कर दीजिए कॉस थीटे से, ये हो जाएगा A square by two tan theta, ये बचेगा बी स्क्वायर बाई टू, ये हो जाएगा ए बी टेन थीटा। इन महाराज को इधर ले आए, tan theta is common, A square by two plus में A B B square by two, अंदर क्या ले लीजिए एल सी एम, ये हो जाएगा देखिए tan theta A square plus में two A B by two B square by two. आप बताइए प्रभु जी कुछ कट जा रहा है क्या? हाँ कट रहा है, चलिए बहुत बढ़िया, तो ये कट जाएगा। तो आप देखें टेन थीटा कितना आया, B square by A square plus में टू ए बी, और आप देखें हमें यही चाहिए था, ऐसा ही तो है। तो ठीक है, इसको नोट कर लीजिए, ये लास्ट ईयर शायद से आपके एग्ज़ाम में भी आया था दस नंबर के लिए। फिर क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो भी आपका काइंड ऑफ ईजियर साइड पे ही है, अगेन कंपलसरी में आ सकता है। हाँ, बाकी डे थर्टी वन के क्वेश्चन हो सकता है आपको थोड़े से टफ लगे, और डे थर्टी टू के, अ, ऐसा मान सकते हैं कि वो भी टफ लग सकते हैं, बट वो लास्ट होगा। Most probably day thirty two will be the last day of equilibrium. उसके बाद हम लोग देखेंगे अपना वर्चुअल वर्क। क्वेश्चन नंबर तीन देखें क्या कहता है। A uniform bar A B of weight two W and length A is free to turn about a smooth hinge at its upper end A, and a horizontal force is applied to the end B so that the bar is in equilibrium with B at a distance L from the vertical through A. Prove that the reaction at the hinge is given by some expression. तो आ जाइए, आपकी एक रॉड है, रॉड ए पे हिंज है, ए अपर एंड है, आपने एक फोर्स लगाया तो वो बी जो है, अब मतलब इधर कुछ ऐसा फोर्स आप लगा रहे हैं, ठीक है, इसको जोड़ लेते हैं, और ये जो डिस्टेंस है आपका ये एल गिवन है। Force is applied at the end B so that the bar is in equilibrium with B at a distance L from the vertical through A. हाँ, ए पे मामला हिंज है तो एक रिएक्शन फोर्स जा रहा होगा, वो निकालना है। अभी उसके भी चर्चा करेंगे, पहले डेटा लिख लेते हैं। ए बी का लेंथ जो है अपने को प्रभु जी ए गिवन है, सही है। वेट ऑफ ए बी जो है वो टू डब्ल्यू गिवन है ऑलरेडी, इसको नाम मैं सी दे देता हूँ। तो सी बी जो है वो अपने को एल गिवन है, और रिएक्शन लेट से आर, ये प्रूफ करना है डब्ल्यू, और कुछ खतरनाक सा एक्सप्रेशन है four A square minus three L square by A square minus L square whole raise to the power half, जिसमें डब्ल्यू बाहर है। अब आप ये देखें सबसे पहले कि रिएक्शन लगेगा कैसे। भाई एक आपका, अ, जी होगा यहाँ पर मिड पॉइंट, जहाँ से आपका ये टू डब्ल्यू फोर्स लग रहा होगा। आप देखें प्रभु जी सिस्टम में फिर से तीन फोर्स का जो है वो केस है। एक एफ आपका राइट हैंड साइड लग रहा है, टू डब्ल्यू आपका नीचे लग रहा है, ये पैरेलल हो नहीं सकते, तो इसका मतलब तीनों फोर्स का जो लाइन ऑफ एक्शन है वो एक दूसरे को मीट करेगा। तो आप देखें एफ का लाइन ऑफ एक्शन तो ये है, डब्ल्यू का मतलब वेट का ये है, तो रिएक्शन का लाइन ऑफ एक्शन कुछ इस तरीके का क्या कह रहे हो, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बोलो।
रिएक्शन आपका ऐसे लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए, क्योंकि सिस्टम में केवल तीन ही फोर्सेस हैं तो होना है ही। लेट से इसको नाम दे देते हैं ओ। अब यहाँ पर ये वाला एंगल हमें कुछ लेट करना पड़ेगा, लेट से फाई। देखो हमें चाहिए आर का value in terms of W. O पे लेमीज लगाएंगे, काम हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बोलो? तो आ जाओ लेमीज लगाते हैं। वो फाई जो है क्वेश्चन में गिवन नहीं है, हमने खुद से अज्यूम कर लिया है, क्योंकि अब उसको कुछ तो अज्यूम करना ही पड़ेगा, अदरवाइज आप लेमी ओ पर लगा नहीं पाएंगे। तो प्रभु जी एफ के अपॉन में देखें कौन कौन आएगा। एंगल की बात करूं मैं, एफ के अपॉन में जाएगा इसके और इसके बीच का एंगल, पाई में से फाई सब्ट्रैक्ट कर देना तो एंगल आ जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका sine pi minus phi, very good. Two W के नीचे कौन सा एंगल आएगा, जो आपका आर और एफ के बीच में है। देखें ये 90, ये फाई, तो कितना हो जाएगा प्रभु जी ये 90 प्लस में क्या कह रहे हो फाई, वेरी गुड। और आर के अपॉन में कौन जाएगा, टू डब्ल्यू और एफ, कितना एंगल बन रहा है चेक करें, 90 है क्या, तो ये आ जाएगा साइन 90। हमें चाहिए R in terms of W, इन दोनों को इक्वेट करवाइए, तो आर कितना आया प्रभु जी, two W by cos phi, let से वन। अब कॉस फाई की वैल्यू मिल जाए तो बस गंगा नहा लिए। <laughs> क्या कहते हो? देखें रॉड की लेंथ ए है तो ये कितना होगा ए बाई टू, बोलो ये भी कितना होगा प्रभु जी ए बाई टू होगा ना। आप देखें मैं आपसे पूछूं, आपके पास दो ट्रायंगल हैं यहाँ पर, आ, एक ट्रायंगल ये ए सी ओ और एक ट्रायंगल आपका ये, ये, ये और ये, क्या ये सिमिलर होंगे? जी ओ बी। कौन कौन से ट्रायंगल बोले मैंने आपसे? एक तो पूरा ट्रायंगल, पूरा ले लीजिए ट्रायंगल, ए सी ओ रहने दीजिए, ए बी सी बड़ा ट्रायंगल, और एक ट्रायंगल आपका ये वाला जी ओ बी, क्या ये सिमिलर होंगे? ये दोनों बड़े वाला ए सी ओ, ए सी बी, आराम से चेक कीजिएगा, जी ओ बी ये और पूरा बड़ा, कॉमन एंगल 90 90, मामला सेट है। तो यदि ये ए बाई टू है तो ये फिर कायदे से कितना होना चाहिए एल बाई टू, और ये भी कितना होना चाहिए एल बाई टू होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बोलो, बाय कॉन्सेप्ट ऑफ सिमिलैरिटी। अभी तो हम काफ़ी बारी यूज़ कर चुके हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आप यूज़ टू हो गए होंगे इस चीज़ के। आप देखें प्रभु जी ये फाई है तो ये भी फाई होगा, अल्टरनेट है, ठीक है। हमें फाई की, कॉस फाई की वैल्यू चाहिए, ठीक है। देखिए बड़े ट्रायंगल से हम ए सी निकाल सकते हैं, इस छोटे ट्रायंगल से हम ए ओ निकाल सकते हैं। आ जाइए तो थोड़ा सा आप खेला खेलते हैं। ट्रायंगल ए बी सी, यहाँ पर पाइथागोरस लगाएँगे तो ए बी का square is equals to A C plus में क्या कह रहे हो जी, C B. A B square देखें कितना हो जाएगा, क्या कह रहे हैं प्रभु जी, A square, A C square is L square and C B जो, अच्छा ए सी तो निकालना है, ये तो सी बी होगा, ए सी, तो यहाँ से ए सी कितना आ गया, under the root, very good, A square minus L square, ये आ गया है जी अंडर दी रूट, ऐसा आ गया है, ठीक है। अब आप ट्रायंगल कंसीडर कीजिए, ट्रायंगल ए सी ओ, इसमें पाइथागोरस लगाइए, देखें ए ओ, क्योंकि ए ओ आते ही आपका कॉस फाई भी फिर आ ही जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। ओ सी प्लस में ए सी, तो ये हो गया ओ ए का स्क्वायर, ओ सी कितना चल रहा है एल बाई टू, तो हो जाएगा L by four, A C का square is A square minus L square. L C M ले लीजिए प्रभु जी, तो ओ ए का स्क्वायर कितना आ गया, देखो L square plus A square minus four L square by four, ऐसा ही तो है। तो ओ ए कितना दिखेगा आपको, ऊपर आ जाएगा under the root, very good, A square minus three L square, नीचे आ जाएगा कितना टू। अब ट्राइंगल ए सी ओ में हम लोग कॉस फाई निकाल सकते हैं क्या, triangle A C O cos phi क्या होता है, बेस बाई हाइपो, तो base is A C and hypo is A O. A C चल रहा है आपका देखें एकदम 25 के टेम्परेचर पे, और ए ओ चल रहा है आपका ये, यही है ना, ये टू कहाँ पहुँचेंगे महाराज, लेट से ऊपर, इसको पुट कीजिए वन में, सो आर इज टू डब्ल्यू। आप देखें प्रभु जी इसका हो जाएगा reciprocal, so two under the root A square minus L square, ऊपर आ जाएगा A square minus three L square, two से टू आप कहेंगे जी हैप्पी बर्थडे, सो आपको ये देखने को मिलेगा A square minus three L square, A square minus L square पूरे की पार हाफ। और आप देखें हमें चाहिए ऐसा था क्या? ऐसा तो नहीं चाहिए था। मसला कहाँ हुआ सर, जब एलसीएम लिए यहाँ पर फोर नहीं लगाए और आप बोले भी नहीं मेरे को कि प्रभु जी यहाँ फोर नहीं लगाए हो आप, यहाँ फोर आएगा ना एक, four A square minus three L square, यहाँ भी फोर आएगा और फिर यहाँ भी फोर आएगा। तो क्वेश्चन देखेंगे, डिफ़िकल्टी लेवल इसका मॉडरेट है, मतलब ना तो ये बिल्कुल ही आसान है, वैसे कायदे से तो अब आपको ये आसान लगना ही चाहिए क्योंकि आप इतने क्वेश्चंस कर चुके हैं, बट फिर भी ठीक है, नहीं लग रहा है तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो क्वेश्चन ठीक ही था, बस केवल इसमें आपके पाइथागोरस का ही खेल था और लेमिस से अपना काम चल गया। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, बेसिकली आज का आपका अंतिम सवाल। अंतिम सवाल जो है वो टिपिकली ईजियर साइड पे उसको हम लोग बोल सकते हैं, उसको हम लोग कॉन्सेप्ट ऑफ वर्चुअल वर्क में भी देखेंगे। इवन जितने क्वेश्चंस हमने अभी किए हैं आप इन सारे क्वेश्चंस को कर सकते हैं, uh, with the help of concept of virtual work. तो जब देखेंगे वर्चुअल वर्क तो करेंगे क्वेश्चंस, उसमें ऐसा क्या ही है। फिलहाल क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर चार, और उसको सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। बाकी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा क्या आपको स्टैटिक्स के क्वेश्चन डिफ़िकल्ट तो नहीं लग रहे हैं इक्विलिब्रियम के। अब इतने दिन करने के बाद में क्वेश्चन देखें जी क्या कहता है। A uniform beam of length two A rest in equilibrium against a smooth vertical wall and upon a peg at a distance P from the wall. Show that the inclination of the beam to the vertical is given by some expression. तो एक वर्टिकल है, इस पे आपने बीम इंक्लाइंड करी, लेट से ए बी, और कुछ डेटा गिवन है क्या, लेंथ वेंथ इसका, हाँ टू ए गिवन है, तो ए बी इज आपका टू ए और एक बी है, मतलब पेग है यहाँ पर, ये डिस्टेंस आपको बी गिवन है, क्वेश्चन में ही गिवन है, from the wall. Let से पेग जो है इसको पी से नाम दे देते हैं, इसको लेट से सी दे देते हैं, तो पी सी आपको गिवन है बी, और तो बस यही डेटा गिवन है आपको। और बोला है कि किसके साथ, show that the inclination of beam to the vertical, vertical के साथ लेट से इंक्लिनेशन फाई है, so we need to prove that phi is sine inverse B by A angle में पार इज वन बाई थ्री। ठीक है, आप देखें प्रभु जी, यहाँ पर एक आपका आएगा रिएक्शन इस तरीके से आर लेट से, एक आएगा इसका वेट जो रॉड है, आ, मिड पॉइंट कहीं यहाँ ज्यूम कर लेंगे हम लोग, लेट से जी, ये आ गया आपका वेट। के बारे में देखें कुछ जानकारी नहीं है तो डब्ल्यू अज्यूम कर लेंगे। एक इस पेग का आएगा रिएक्शन, आएगा ना, तो अब फिर सिस्टम में केवल तीन फोर्स हैं, एक ये आर बेसिकली इस वॉल का रिएक्शन, एक आपका वेट और एक पेग का रिएक्शन। तो पेग का रिएक्शन कायदे से कहाँ से पास करना चाहिए, इस पॉइंट से पास करना चाहिए। Let's say this point is O, इसको नाम दे देते हैं एस। अच्छा, जब आप क्वेश्चन करेंगे तो मैं फिर आपको कहूँगा कि आप जो है ये फोर्सेस की जानकारी देंगे पहले। मैंने एक दो दिन पहले भी कहा था कि like, uh, the forces acting on the systems are following, फिर number one that is weight of the beam acting vertically downwards, uh, point number two reaction exerted by wall on the B, uh, acted along A O, फिर थर्ड में क्या बोलेंगे आप, reaction force exerted by peg at point P along P, और इसको कुछ या ऐसे ओ पी ऐसे आप डिफाइन कर देंगे। ये लिखना ज़रूरी है, नहीं लिखेंगे प्रभु जी तो फिर कुछ नंबरों की कटौती आपके क्या कहते हैं आंसर शीट में हो जाएगी। आप देखें हमें साइन थीटा और वन बाई थ्री है, ये वन बाई थ्री एंगल में आया कैसे होगा, आप इसको रिवर्स थोड़ा सा ले लीजिए। तो साइन फाई जो है वो कुछ इस तरीके का रहा होगा, बी बाई ए की पावर वन बाई थ्री, दोनों साइड क्यूब कर दीजिए तो साइन क्यूब फाई कुछ इस प्रकार का रहा होगा। तो अगर मैं ये निकाल लूँ तो यहाँ तक तो पहुँच ही जाएँगे कि नहीं पहुँच जाएँगे। तो मेरे को तीन साइन चाहिएंगे तभी तो साइन का क्यूब चढ़ेगा, और बी और ए को मेरे को यूज़ करना है, मतलब तीनों साइन में जो भी आपके रेशोज आएँगे उनमें कट पिट के बी और ए बचना चाहिए। तो थोड़ा सा एंगल का खेल यहाँ पर खेलना पड़ेगा अपने को। अच्छा, ये 90 होगा क्योंकि हम जानते हैं रिएक्शंस जो है वो हमेशा परपेंडिकुलरली एग्जर्ट होते हैं। ये फाई है, ये हो जाएगा आपका 90 माइनस फाई, कितना हो जाएगा ये, क्योंकि ये पूरा 90 है। देखो ये 90, ये 90 minus phi, so this has to be phi, ठीक है। और तो चलो देखते हैं, अभी बी और ए को हमें लेकर आना है। तो ए के लिए हमें एक बार ये वाला एंगल पूरा कंसिडर करना पड़ेगा अपने को। कौन सा ट्रायंगल? ट्रायंगल ए जी और ओ। तभी अगर मैं इसको यहाँ पर ज्वाइन कर दूँ इस तरीके से और इसको कुछ नाम दे दूँ एच, तो अभी ट्रायंगल ए एच जी से जी ओ और फिर एच जी एक्स्ट्रा आएगा। एच जी को एलिमिनेट करने के लिए हाँ कुछ चाहिएगा मेरे को। चलिए करते हैं एक बारी थोड़ा सा, क्योंकि हमें लेके कुछ ऐसा आना है। तो डायग्राम थोड़ा सा होच पोच हो ही गया है। पहले ट्रायंगल देख लें, कौन सा, ए पी ओ, छोटा ट्रायंगल, ये फाई है, यहाँ से साइन निकालते हैं तो साइन कितना आएगा प्रभु जी, साइन फाई देखें आप, ये आ जाएगा A P, hypo is A O. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं कुछ ऐसा ले आऊँ, ए पी मेरे को चाहिए क्या? नहीं। ए ओ मेरे को चाहिए क्या? नहीं। मेरे को चाहिए P C, because P C is B and मेरे को चाहिए ए जी। पी सी कहाँ से मिलेगा जब मैं ट्रायंगल कंसिडर करूँ ए पी सी, तो ट्रायंगल ए पी सी इसमें देखें आप साइन फाई जो है वो कितना होगा प्रभु जी, perpendicular is P C, hypo is A P. तो ये अभी देखो ए पी तो मेरा जब मल्टीप्लाई करूँगा कट जाएगा, बट मेरा ओ ए बच गया। ओ ए के लिए अब ट्रायंगल ए जी एच यही कंसिडर करना पड़ेगा, क्योंकि ओ ए और एच जी आपका सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। तो consider triangle A G H, यहाँ साइन फाई अगर हम बात करें तो कितना आएगा देखें, H G by A G, H G is O A, A G is A, G mid point है ना ए बी का, ठीक। अब आप इन तीनों को क्या कर दीजिए मल्टीप्लाई, तो यहाँ हो जाएगा साइन क्यूब फाई, ये ए पी बाई ए ओ, ये बी बाई ए पी, ये ओ ए बाई ए। देखो ए पी से ए पी, ओ ए से ओ ए, कितना बचा प्रभु जी बी बाई ए। तो sine phi is B by A whole raise to the power one by three, और we can say phi is sine inverse B by A की पावर वन बाई थ्री। देखो यही चाहिए था। तो इस क्वेश्चन में मैंने क्या किया, सीधा सॉल्व करने की जगह थोड़ा सा इसको रिवर्स किया ताकि मुझे ये आइडिया लग जाए कि मुझे प्रूफ क्या करना है या मुझे डायग्राम से क्या चीज़ें निकालनी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको चारों क्वेश्चन समझ आ ही गए होंगे। कोई अगर दुविधा रही होगी तो अभी क्लियर हो गई होगी। तो शुक्रिया आप लोगों का। आपसे प्रभु जी मैं कल मिलूँगा सेम टाइम सेम जगह डे इकतीस के क्वेश्चंस के साथ। टिल then, हरे कृष्णा।